साथियों जैकिसान में रवी आजाद, साथियों जो सरकार द्वारा और प्रसासन द्वारा प्रायोजित हमला डिप्टी स्पीकर रनबीर गंगवा पे हुआ था और उसका आरोप हमारे काले जंडे दिखाने वाले आंदोलनकारी युवा साथियों पर लगा करके देशद्रों के राजद्रों के और 307 के मुकदमे दर्ज किये गए थे और हमारे पांच साथी सिर्शा की पुलीस ने गिरफतार करके और जेड में बंद कर दिये थे और आप सब को पता है कि खटर सरकार के इसारे पर दुश्यन चोटालाजी के इसारे पर और तमाम सरकारी तंत्र के दबाओं में बगैर किसी राजद्रों के आरोप के देशद्रों के आरोप के हमारे साथियों को जेडों में डाल दिया गया था और सातियों 6 दिन वहां संघर सला 17 तारिक को सिरसा में जो लगू सची वाले है जहां पुलिस ने बेरिकेटिंग लगा रखी थी वहीं आंदोलन शुरू हुआ और 18 तारिक से हमारे संयूक किसान मोर्चा के वरिष्ट नेता बलदेव सिंग सिरसा जी इस संकल्प के साथ आमरन अंसन पर बैठे कि या तो मेरी विदाई होगी या युवा किसान साथियों की रिहाई होगी और बताते हुए बहुत खुसी हो रही है आज का दिन एतियासिक है एक तरफ किसान संसद शुरू हुई है मानसून सत्र के बराबर में तो दूसरी तरफ छे दिन का संघर्स और पांच दिन का बलदेव सिंग सिरसा जी का अंसन रंग लेकर के आया है और बगैर किसी सर्थ के जो हमारे पांच साथी जेड में बन थे उनको रिहा करना पड़ा खटर सरकार को और गठबंदन की सरकार को मैं पुने ये बात स्पष्ट कर दूँ कुछ भाई कह रहे हैं कि जमानत लगाई गई है कोई जमानत नहीं लगाई गई बगैर किसी सर्थ के रिहाई हुई है इस बात को हम ठीक करें और साथियो मेरा सब को निवेदन है जितने हमारे संगठन है हमारे भाई प्रलाद सिंग भारू खेडा जी भाई लकविंदर जी और सभी हमारे तमाम हर्याना भरसे सिर्षा भरसे किसान युवा सातियों का सभी संगठनों का सभी सामाजिक संगठनों का खापों का हम बहुत आभार परकट करत और आपने हिसार जीता आपने टोहाना जीता आपने सिर्षा जीत करके भी एक नया इतिहास रच दिया आपके संघर्स को सेल्यूट करते हैं और इसी के साथ में जो भी आगामी कारिये क्रम सिर्षा के आंदोलन के लिए था जैसे कि सिर्षा को आदे दिन बंद करने का जा रहे हैं और अभी अंसन जो है पांच दिन का अंसन जो बलदेव सिंग सरसाजी ने अपने सरीर को नुक्सान करके और एक संघर्ष के प्रतीक बने हम उनको नमन करते हैं और उनका अंसन भी अभी खुलवाया गया है तो मैं एक बार पुने हमारे रिहा हुए सातियों को बहुत बढ़ाई देता हूं और संयूक किसान मोर्चा का विशेश धन्यवाद जो पूरी ताकत के साथ इस आंदोलन में खड़ा रहा निस्चित तोर पर हम लड़ेंगे और जीतेंगे इस वीडियो को जादा से जादा से जादा सेर करें साथ यो जै हिंद जै किसान से वाड़ें दा तनवाद करना जोना कि जिन्या की बल देव सिंग सिर्शा जी यानि कि मेरे दादा जी दा साथ देखे ए अंदोलन जेड़ा की एस पी ऑफिस से बाहर लगा सी उन्हों जिताया है अथे पांज नोजवान बेकसूर जेड़े एस पी सिर्शा ने एरेस्ट कित जेड़े मेरे अंकल आंटी वीर ने उन्हा करके ओगाया क्योंकि उसार इत्थे तर नेत्या के बहुत साहँ दिन दे रहे हैं ते सब तो ज्यादा सिर्शा वाले ने साहँ दिता है क्योंकि पंजाब दे लोग को काटी इस तर नेत्या है क्योंकि पंजाब दे लोग क्योंकि वीर नेत्या है